आज मैं आपके लिए लेकर आयो मकर संक्रामती के सबसे इस्पेशल और हर घर में बनाये जाने वाले तिल गुड के लड़ू यहां पर सबसे पहले हम लेंगे 215 ग्राम तिल साथ ही यहां पर हम लेंगे 200 ग्राम गुड सबसे पहले तिल को हमें भूनना होगा बस धीमी आज पर इस तरह चलाते वे भूने हलक असदे की कलर चेंज हो गया है अच्छी से खुश्बू भी आ रही है गैस को बन कर देंगे और तुरंट से तिल को एक बड़ी प्लेट पर निकाल लेंगे कढाई में सबसे पहले हम डालेंगे एक बड़ा चमच घी और घी के मैल्ट होते ही इसमें हम डाल देंगे हमारा क्रश्ट गुड और बस इस तरह से लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए गुड को हमें बढ़िया से पकाना है जब तक इसमें बॉइल ना आ जाए इस तरह क सॉफ्ट है बस इतने भरता कि हमें गुड को पकाना है और इस स्टेश पर इसमें डालेंगे थोड़ा सा इलाइची पाउडर दो पिंच बेकिंग सोड़ा और इसी स्टेश पर गैस बंद में ही फटा फट से हम अपने तयार भुने वे तिल इसमें डाल देंगे अगर आप की प्लेट ग्रीज करके रखी न देखिए छोड़ चोटी पोर्शन जितने बड़ा हमें लड़ बनाना है उससाब से इस प्लेट पर रखते जाएंगे हातों को हलका सगी रगा की ग्रीज किया हुआ है मैंने और देखिए इस तरह से लड़ की शेप देंगे बिलकुल भी आप कोई गरम महसूस नहीं होंगे हलकी सी हवा नगते ही और देखिए जिस तरह में लड़ बना रही हूं बिलकुल इसी तरह आप बनाते जाएं इतने बड़ी है लड़ बनेंगे कि सब तारिफ करेंगे विश्वास नहीं होगा किसी को न देखकर न खाकर कि यह आपने घ हर में बनाए है बिलकुल हलवाई स्टाइल